भी अधिया जो आधिया वेलकम तू आवार यूटूब चैनल क्रिएटिव ग्यान अपना घर का स्कूल यह दोने चैनल पर हम काम करते हैं ठीक काम क्या कर सकते हैं कि अपने तरीके से वर्क कर रहे हैं तो ग्रूप चैनल जो हमारा बना हुआ ने वर्क क्रिट्व ग्यान पर आपको सारे हर प्रकार की वीडियो मिल सकते हैं बाइलोगी है विजिक्स है कमेश्टी है सब भी प्रकार के ठीक है बट अपना घर का स्कूल यह पास्नल चला है इसके आपको सिलफ होसे मैंस के वीडियो भी लेंगे और मोटिवेशिन वीडिय यानि इसको पूर्ण की तो फार में एक्स पेस करना है लिखना है तो यहां पर हम क्या कर सकते हैं मान लेखते हैं let x is equal to 0.6 यह क्या है बार लगा हुआ है ठीक है अब हम क्या कर सकते हैं x is equal to 0.6 अब यह 6 का मतलब क्या होगा यह 6 बार बार नंबर रिपीट हो रहा है इसको equation first मान लेते हैं ठीक है अब इस equation first में क्या कर देते हैं 10 से multiply कर देते हैं multiplying equation first by 10 both sides अब क्या करते हैं multiplying equation first by 10 both sides ठीक अब इतनी बार समझ में आई बोलो कोई दिक्कत हो तो बताओ नहीं ना आप हमें यह आपर क्या करते हैं 10 से multiply करांगे यह जाएगा 6.666 dot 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 ठीक इसको क्या मान लेते हैं equation second मान लेते हैं सबस्ट्रेक्टिंग एक्वेशन है फाइस्ट फ्राम सीकेंड यानि दूसरी वाली प्रेशन से पहली प्रेशन क्या कर देंगे माइनस कर देंगे तो दूसरी वाली क्या है यह 10x 10x से एक्स जाएगा तो 10x से एक्स जाएगा और इधर क्या है जब इससे 6.66 से माइनस करेंगे 0.66 तो क्या बचेगा ओनली 6 बचेगा तो इधर क्या हो गया 10x जाएगा तो बचेगा 9x और इस इक्वल टू क्या हो जाएगा 6 कितना बचेगा 6 अब यह x के साथ में 9 क्या है multiply में x के साथ में 9 क्या है multiply में तो यहां पर क्या हो जाएगा x is equal to 6 upon 9 ठीक है तो यह 9 कहा चला जाएगा डिवाइड में फिर 3 2 जा 6 3 3 जा 9 तो h is equal to क्या आंसर आगया 2.3 और यह 2.3 आगया इसको कहा यहीं तो प्रूपन की तुरूप में हो गया हो गया हो गया कि नहीं हो गया बताव में 2.3 आगया तो 2 हो गया 3 और 3 क्या हो गया 3 हो गया Q ठीक है it's clear समझने आया आया होगा नहीं थोड़ा बद फिर से देख लेते हैं क्या दिया था 0.6 दिया था उसके उपर बार लगा हुआ है बार बार रिपीट होड़ा नंबर तुमाल नहींगे let x is equal to 0.6 बार इसके बार हटा दिया तो यह जोनी 66 बार बार रिपीट हो रही है तो 0.666 इसको equation fast माल लिया आप इसमे multiplying equation first by 10 both side 10 से क्या करा दिया multiply करा दिया दोनों तरफ left hand side में भी और right hand side में भी तो इसमें कराएंगे तो 10x हो जाएगा और इसमें कराएंगे तो 6.666 हो जाएगा यह इसको equation second माल लिया इसके बास subtracting equation आप क्या करेंगे गटाएंगे दूसरी वली equation से first वली equation गटा देंगे त सबस्ट्रेक्किंग equation first from second 10x minus x is equal to 6 तो 9x बचेगा अब इसके बाद में इसको x की वैली फाइंड आउट कर देंगे तो 2 upon 3 यह हमारा क्या हो जाएगा 2 upon q के फॉर्म में right हो जाएगा अगला देखते हैं अगला अगला कुश्चन देखते हैं मजा आएगा पस पड़ो मन लगा के पड़ो मजा हम चीज में आता है क्यों पढ़ाई ही ऐसी है कि मजा नहीं आता है ठीक लेकिन जब वह भी समाझ आने लगता है तो मजा उसमें भी बहुत आता तो 0.47 दूसरा जो क्वेश्चन है व पार लगा हुआ है क्या लगा हुआ है लाग एक इसमें भी काम करें आपके मतां कोईगा इसमें क्या क्रां कुश्चन को करेंगे और इसमें को मृतिपाया रायेंगे ठीक है तो 10 से multiply कराते हैं चलिए लेगर इसमें हमको दो बार कराना पड़ेगा ठीक है क्योंकि यहां पर टू डिजिर्स है माल लेते हैं पैड़े लेट एक्स इस इक्वल टू 0.47 ठीक है अब इसके बाद क्या हो जाएगा जो x is equal to 0.47 7 7 dot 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 करके इस तरीकी से आएगा इसको माल लिया इसको equation first माल लिया अब उन क्या कराते हैं अइसके रहीं मल्टिप्लाईंग मेरें प्रेशन ट्रेशन इसके बाद क्या मेरें 10 बोद सब्सक्राइब है अब इसमें भी हमको 10 से में 10 एक्स हो जाएगा है इस इकोल तू 0.0 अब इसमें 10 से कराया तो कि हो जाएगा वो जाएगा 4.777 डॉट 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 इसको मान लिए इक्विशन सीघंड मान लिए क्यामले एक्विशन इक्विशन सी ए्लिग कियन बात फिर इस इत्ति इप राइड प्रीuu ग hearts फिशें वाद डॉट किले ना चली ए हम अगला करते हैं इस इमें हम सेकर अलों करांदे से कि न店 टू मेल्टिप्लाइग मल्टिप्लाइंग एक्वीशन सिकेंड बाइ टेन बोज साइड इसमें जिब टेन से कराएंगे तो यह कुतना हो जाएगा यहांदेग्स से करांगे तो क्या हो जाएगा बता यूए इसमें तो फुर्टी सेवन पॉइंट सेवन कर किई इसको माल लिया मार इक्वेशन थर्ड बताओ इसको मान दिया equation third अब equation क्या करते हैं इसको equation third से equation second को क्या करतेंगे substrick करा रहेंगे चलिए substrick कराईए हम उपर का यह erase कर रहे है जब तक यह erase नहीं करेंगे तो कर भी नहीं पाएंगे उपर का erase कर रहे है यहां से रहे है क्या लिखेंगे substrickting equation second from third third equation क्या है यह 100 से 100 X minus 10 X is equal to अब यहां 47 से 4.7 जाएगा तो कितना बचेगा 43 43 बचेगा इधा कितना बचेगा 90 X is equal to 43 तो X is equal to कितना बचेगा 43 और यह 90 मल्टिप्लाइ में दखेगा आएगा डिवायाइध विःध टिच कि एक्स की वैलिव आ गई इस एक्स की वैनियो आ गई कि एक्स की वैलिव आ गई है औरे बढ़ीודה में कर देखते हैं कि नोट कर लो फंश को नोट कर से हुआ हो एक सुमझस में कुछ रहा हो आप से अच्छी नहीं लेकिन हाँ कुछ तो आएगा यह आप करोगे बार बार देखों के वीडियो को पॉस करकर के करकर के बार बार रिपीट करिए तो समझ आएगा यहां पे थोड़ी से प्रॉप्न होएं अब यह थाइड वाला इसी का थाइड वाला थाइड वाला क्या है? 0. 0.001 इसलिए अमने क्या कराना पड़ा मैंटिप्लाइ कराना था बहां पे तीनों बार बार रिपिट हो रहें तो इसमें क्या करते हैं यह इतना है इसको हमने x के साथ में माल लिया अब क्या देख सकते हैं इसको x is equal to 0.001 001 001 dot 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 यह क्या माल लिया equation first ठीक है आप हम क्या करते हैं कि मल्टी प्लाइग इक्वेशान मल्टीप्लाइग इक्वेशन फास्ट क्या हो कि तीनों क्या होएं नंबर्स रिपीट हो रहे थे पॉइंट के बाद इसलिए थाउजन से मल्टीप्लाइग राएं बोट साइड ठीक है आजाओ भैं यह 1000 हो जाएगा 1000 x हो जाएगा नहीं हो जाएगा और इस इकोल टू इधर क्या है जब हम 1000 से मल्टिप्राइक कराएंगे तो यह हो जाएगा सबस्टेक्टिंग इक्वेशन फास्ट फों सिकेंड सबस्टेक्टिंग इक्वेशन फास्ट फों सिकेंड यह दूसरी वाली से पहली वाली माइनस कर देंगे तो 1000 x से जाएगा और इधर के इतना 1.001 से इतना जाएगा माइनस करेंगे जब 1.001001 से माइनस करिए इतना ऊपर वाला 0.001 0.001 इस तरीके से है कुछ ठीक है तो अब इतना क्या करेंगे माइनस करेंगे तो इतर बचेगा हमारा 1000 x से जाएगा तो कितना बचेगा 999 x अधर बचेगा 1 तो x is equal to क्या हो जाएगा 1 अपॉन अब यहां पर इतना कितना लेखा है 999 मुल्टिप्लाइ में तर जाएगा डिवाइड तो 999 तो एक्स की जो वैलिव आ गई उक्तनी आ गई यह भी पी अपॉन क्यों की रूप में आ गया 1 अपॉन 1 अपॉन 999 ठीक है तो यह वीडियो हमको अगरा समझ में आया होगा और यह वीडियो आपको दखने समझ में आया है तो प्लीज इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें और कमेंट करें साथी साथ बेल आएकन दवाना ना भूलेगा और अपने दोस्तों को भी इसको सेर करिए थैंक्य आप करेंग दो यह वीडियों को भी इसक्षकी करें एक है तो ऩहाँ है प्लीज करेंग।